दिटॉक्स क्लब कीप टॉकिंग कीप लर्निग चैट होती थी सारी राते वो घंटो फोन पर बाते चैट होती थी सारी राते मैं भी कहां तुधरने वाला था भले कोई मुझे कितना भी डांटे वो हाथों में हाथ था उसका मेरे दिलों पे राज था उसका बे परवाह भले था खुद बहुत उसकी परवाह करता था चोट उसको लगे थोड़ा सा भी चोट उसको लगे गर थोड़ा सा भी तो खंजर मेरे दिल के पार होता था उसी के लिए मैं हसता उसी के लिए रोता था गर वो रूठ जाये तो मैं उसको मनाता था भले गलती न हो मेरी मैं आगे सर जुकाता था जलक एक उसकी पाने को मैं बेकरार रहता था घुमाने के लिए उसको मैं हर क्लास से फरार रहता था आगे सुनेगा उसके गुड मॉर्निंग मैसेज से मेरे दिन की सुरुवात होती थी और जब तक गुड नाइट का मैसेज ना आ जाए तब तक ना मेरी रात होती थी भले बे सुरा था मैं पर उसके लिए था गाता जब भी वो बुलाती थी तो मैं क्रिस्म सा भाग कर था जाता गर लेट हो जाए उसको घर छोड़ने में तो एक्स्ट्रा क्लास के बहाने भी था बनाता वो मुवी हॉल में अक्सर साइड कॉर्णर की सिट बुक कराता था पर यारो कहां मैं मुवी देखने जाता मैं तो उसकी मोहनी सूरत का दिदार भर करने जाता था वो मुझे जानू सोना कहकर बलाती थी और जब भी मैं छट पे चान को देखता तो उसी की याद आती थी अब तो इसका आलम ये था कि उसी के नाम के चर्चे सरे आम होती थी और उसी के नाम से यारो अब तो मेरी पहचान होती थी उसका साथ पाने को मैं क्या क्या नहीं करता मेरे जिगरी दोस्तों से भी मैं दूर दूर थी था रहता और जब भी वे कहते देखना धोखा देगी तुझे वो एक दिन तो मेरी वाली बिलकुल अलग है यार कहकर हर बार उनी से था जगड़ता और कुछ दिन ऐसे ही चलता रहा फूर उसके बाद कुछ यो हुआ कुछ दिनों में देखा मैंने उसकी फितरत बिलकुल बदल गई कुछ दिनों में देखा मैंने उसकी फितरत बिलकुल बदल गई उसकी बिहेवियर देखकर यादो दिल मेरा चल्ली चल्ली हो गई मुझे लगने लगा कि मुझे जाना कहीं और था मुझे जाना कहीं और था, आए कहीं और थे, दिल की हसरते कुछ और थी, पाए कुछ और थे जब मुझे पता चला की मेरे दिल में तो वो थी, पर उसके दिल में कोई और थे फिर भी मेरा दिल उसी को गले लगा कर रोने का करता था जो हर रोज अपने X के साथ FB में फोटो डाल कर मुझे जलाया करती थी मैंने सोचा रोक लूँ उसे एक आखरी बार, मैंने सोचा रोक लूँ उसे एक आखरी बार उसी के वादू की दुहाई देकर लेकिन फिर इस बार भी वो मुकर गई मेरे ही प्यार की दुहाई देकर वो अब ना आएगी कभी मालूम है मुझे पर ये दिल है कि उमीद खत्म करने को तैयार ही नहीं होता कभी-कभी तो इतनी सिद्दत से उसकी याद आती है कि मैं पलकों को भी मिलाता हूँ तो आँखे भींग जाती पर मैंने दिल को मनाया और कहा चलो कुछ तो दिया उसने क्योंकि रोने के बाद नींद अक्सर अच्छे आती है उनकी लगी खरोज का पता पूरे सहर में था और हमारे गहरे जखमों का कहीं चर्चा तक नहीं मैंने भी सोचा चलो अच्छा है जनाब अब हमारी भी जेबे भरी रहेगी क्योंकि पहले जितना आप खर्चा तो नहीं पहले इतना आप खर्चा तो नहीं और आंत में चलते चलते एक फ्री का तला बिना जियस्टी के मैं तभी आतिकों को देना चाहूंगा भले सिंगल रहना कॉलेज में पर दिल किसी से लगाना नहीं क्योंकि जब भी लड़ खराएंगे तुम्हारे कदम तो ये बेवफाय हस कर बोलीगी जा बाबु जा कोई दूसरी देख ले क्योंकि अब मुझ पर हक तुम्हारा नहीं क्योंकि अब मुझ पर हक तुम्हारा नहीं थैंक यू